इस वर्ल्ड कप में अगर टीम इंडिया ने इतना शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया तो ये कोई एक या दो इंडिविजुअल प्लेयर का कमाल नहीं है। पूरी टीम ने जबरदस्त तरीके से क्रिकेट खेली है। चाहे आपके कप्तान ROHIT SHARMA की बात करें, नंबर तीन बल्लेबाज विराट कोहली की बात करें, श्रेयस अय्यर आखिरी चार मैचेस में धमाल मचा दिया, केएल राहुल विकेट के पीछे, डीआरएस विकेट के आगे बैटिंग करते हुए आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस। सूर्य कुमार यादव इंग्लैंड के खिलाफ में ही वॉज वेरी गुड। Then अगर गेंदबाजों की बात करें तो उसके बारे में आप क्या ही कहेंगे, हर मैच में आपके गेंदबाजों ने आपको मुकाबले में जीत दिलाई है। लेकिन इन सबको चलाने वाला आपका कैप्टन है ROHIT SHARMA, और ROHIT SHARMA हर मैच में कुछ ना कुछ नया कर रहे हैं। बैटिंग में तो हम सबने देखा है, लेकिन FINAL MATCH में ROHIT SHARMA को एक नए रोल में आप देख सकते हैं और इसकी जरूरत है टीम इंडिया को। और ये एक बड़ा फैसला, ROHIT SHARMA शायद अपने करियर का सबसे बड़ा फैसला जो है वो आपको FINAL MATCH में लेते हुए नजर आ जाए। और हम बात कर रहे हैं ROHIT SHARMA को अब तक आपने अटैकिंग अप्रोच में बैटिंग करते हुए देखा है, लेकिन ROHIT SHARMA को FINAL MATCH में आप गेंदबाजी करते हुए भी देख सकते हो। जी हां, इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा और अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो फटाफट कर लीजिएगा, क्योंकि ROHIT SHARMA हो सकता है कि FINAL MATCH में आपको गेंदबाजी करते हुए दिख जाएं। खबर आ रही है कि भाई टर्निंग ट्रैक बनाई जाएगी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में, ऑस्ट्रेलियाई टीम को फंसाने के लिए। वर्ल्ड कप का यह FINAL MATCH सबसे बड़ा मैच चार सालों के बाद में, और ऐसे में ऑस्ट्रेलिया की टीम चूंकि स्पिनर्स के खिलाफ में बहुत स्ट्रगल करती है, वो हमने चेन्नई में भी देखा, वो हमने कल सेमीफाइनल मैच में भी देखा। और इसी को लेकर के कहा जा रहा है कि भाई आपके लिए टर्निंग ट्रैक बनाई जाएगी अहमदाबाद में ऑस्ट्रेलिया की टीम को परेशान करने के लिए। ऐसे में अश्विन टीम में आ जाएंगे, इसकी संभावना कम है। भारतीय टीम अपनी प्लेइंग इलेवन में ज्यादा बदलाव नहीं करेगी, प्लेइंग इलेवन आपकी वही सेम होगी। गेंदबाजी लाइनअप में वही कुलदीप यादव होंगे, वही आपके रविंद्र जडेजा होंगे, then Siraj, Shami and Bumrah होंगे। लेकिन अगर आपको, चूंकि मैंने कुलदीप यादव और जडेजा का नाम लिया, इसमें अश्विन का नाम नहीं है, लेकिन अगर आपको अश्विन की जरूरत होती है, अगर आपको लगता है कि नहीं तीस ओवर का कोटा करना है या मतलब बीस ओवर का आपके पास में टर्निंग ट्रैक पर तो कोटा है ही, लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं एक और स्पिनर की हमें जरूरत है, तो वहां पर जो ऑफ स्पिनर की भूमिका है वो आपके लिए CAPTAIN ROHIT SHARMA निभा सकते हैं। ऐसी खबर आ रही है। उन्होंने नेट पर काफी गेंदबाजी भी की है ROHIT SHARMA ने। ऑफकोर्स इससे पहले मैंने देखा भी था एक तस्वीर जहां पर कि ईशान किशन को वो नेट पर गेंदबाजी कर रहे थे मुंबई में सेमीफाइनल से पहले, प्रायर टू सेमीफाइनल, एंड वो हमने देखा कि किस तरीके से नेदरलैंड्स के खिलाफ में गेंदबाजी भी की, एक विकेट भी उन्होंने निकाला था ROHIT SHARMA ने, विराट कोहली ने। लेकिन चूंकि ये टर्निंग ट्रैक बनाई जा रही है अहमदाबाद में और कहा जा रहा है कि इस रोल में आपके ROHIT SHARMA नजर आ सकते हैं और वो गेंदबाजी कर सकते हैं, यानी कहने का मतलब यह है कि अगर बीस ओवर के बाद भी अगर आपको स्पिनर की जरूरत पड़ी इस कोटे के अलावा, तो वो कोटा जो है वो आपके लिए पूरा करते हुए ROHIT SHARMA नजर आ सकते हैं। तो बैटिंग तो करेंगे ही करेंगे, लेकिन गेंदबाजी अगर करे ROHIT SHARMA तो सरप्राइज मत होइएगा, क्योंकि हमारा कैप्टन टाइगर है और ये हर तरीके की भूमिका में आपको दिख सकता है और ये उनके करियर का भी सबसे बड़ा मैच होगा। इंडिया के तमाम जो क्रिकेटर्स हैं उनके करियर का ये सबसे बड़ा मैच होगा और उसके लिए कप्तान जो है वो हर चैलेंज लेने के लिए तैयार है। तो all the best Rohit Sharma, all the best Virat Kohli, team India जरूर कहिएगा, क्योंकि भारत माता की जय, इस बार वर्ल्ड चैंपियन हम बनने जा रहे हैं और कैप्टन हमारा टाइगर है, इसमें कोई शक नहीं है और हर मैच में जान लगा रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि इस बार जबरदस्त तरीके से टीम इंडिया परफॉर्मेंस करे और वर्ल्ड चैंपियन बने। अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया गाइस तो फटाफट कर लीजिए और लगातार बने रहिए SPORTS TALK के साथ में।